नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
गुजरात के स्कूलों में अब छठवीं से आठवीं क्लास के स्टूडेंट्स श्रीमद्भगवद गीता भी पढ़ेंगे। गीता जयंती के मौके पर गुरुवार को राज्य के शिक्षा राज्य मंत्री प्रफुल्ल पानशेरिया ने गांधीनगर में ये किताबें लॉन्च की। किताबें राज्य शिक्षा विभाग द्वारा तैयार की गई है। इनमें गीता मंत्र और उनका गुजराती अनुवाद भी शामिल है। पुस्तकें 2024 के नए सत्र से कोर्स में शामिल होगी। अन्य विषयों की तरह इनकी भी परीक्षा होगी। किताबें लॉन्चिंग के दौरान गीता जयंती की बधाई देते हुए शिक्षा मंत्री पानशेरिया ने कहा, मुझे खुशी है कि छात्र गीता का पाठ पढ़ेंगे और अपने जीवन में कठिनाइयों से हार न मानकर ऊंचे लक्ष्यों को हासिल करेंगे। इससे ब्रह्मांड से लेकर पर्यावरण तक के बारे में भगवान कृष्ण की दी हुई शिक्षाओं को छात्र जान पाएंगे। गीता का ज्ञान जीवन जीने के लिए है, जो सभी के काम आएगा, चाहे वो डॉक्टर हो या इंजीनियर, व्यापारी हो या वकील या राजनेता। राष्ट्र निर्माण गीता से ही संभव है। शिक्षा मंत्री ने गीता को पाठ्यक्रम में शामिल करने के सकारात्मक प्रभाव के बारे में कहा। इससे छात्रों में अवसाद कम होगा और आत्महत्या के मामलों में भी कमी आएगी। डिप्रेशन का पहला शिकार अर्जुन थे, जिन्हें गीता का ज्ञान देकर डिप्रेशन से बाहर निकाला गया था। गीता जीवन का संगीत है। मुझे आशा है कि आने वाले समय में सभी स्टूडेंट्स इससे कदम दर कदम लाभान्वित होंगे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।